हेलो मित्रों, जय माता दी। मित्रों, दीपावली के पावन पर्व पर माता लक्ष्मी की विशेष रूप से पूजा की जाती है। ऐसे में माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए अनेक प्रकार की विधियां, अनेक प्रकार की पूजा उपासना की जाती हैं। माता हम पर प्रसन्न होती हैं और वे कुछ ऐसे संकेत बताती है हमें जैसे वो हमारे घर पर विराजमान हो चुकी हैं। उन्हीं संकेतों को आपको देखना है, आपको दीपावली की रात परखना है और उनको समझते हुए माता लक्ष्मी की पूजा आपको निश्चित तौर पर करनी है। बताता हूं आपको, आखिरी तक वीडियो को देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और कमेंट में जय मां लक्ष्मी अवश्य लिखें। कहा जाता है दीपावली के दिन माता लक्ष्मी लोगों के घरों में प्रवेश करती है, जिसके लिए लोग दिवाली के दिन अपने घरों की सजावटें करते हैं। माता अपने जिस भक्त की भक्ति से सबसे ज्यादा प्रसन्न होती है वो उसके घर दर्शन देने वैकुंठ धाम से धरती पर आती है। आइए जानते हैं कि कैसे आप उन संकेतों को पहचानेंगे जो आपको घर में मां लक्ष्मी आपके आने की खबर देती हैं। मित्रों, दीपावली के दिन आपको घर में कहीं छुछुंदर दिख जाए तो यह शुभ संकेत माना जाता है, माता लक्ष्मी आपके घर प्रवेश कर चुकी हैं। आपको बताना चाहेंगे छुछुंदर काफी अच्छे होते हैं जो कि मां लक्ष्मी के संकेतक माने जाते हैं। तो आपको निश्चित तौर पर यह गौर करना चाहिए कि अगर आपको किसी भी तरह छुछुंदर दिख जाए दीपावली की रात तो आपके घर मां लक्ष्मी आ चुकी है। मकड़ी के जाल में अपना नाम बनता देखना भी दिवाली के दिन शुभ संकेत होता है। आप मकड़ी के जाल में अगर आपका नाम अंकित हो, आपको लगे कि ये हमारा नाम है, तो इसमें भी माता संकेत देती हैं कि वो आपके घर विराजमान हो चुकी हैं। माता लक्ष्मी का वाहन होने की वजह से उल्लू का भी दिखना इस दिन किसी चमत्कार से कम नहीं होता। आपको बताना चाहूंगा कि उल्लू माता लक्ष्मी का वाहन है, जिसके कारण अगर दीपावली के रात आपको भूलवश ये उल्लू दिख जाए जाने अनजाने में, तो ये आपके लिए शुभ संकेत होता है और आप समझ जाइए कि मां लक्ष्मी आपके घर प्रवेश कर चुकी हैं। आपको बताएंगे दिवाली की रात यदि कहीं दीवारों पर छिपकली दौड़ती हुई दिख जाए तो इसका भी एक अच्छा शगुन माना जाता है। ऐसे में मां लक्ष्मी संकेत करती हैं कि मैं आपके घर आ चुकी हूं, इसलिए आप गौर अवश्य करिएगा।
आपको बताना चाहेंगे कि दिवाली की रात यदि कोई बिल्ली आपकी छत पर मल त्याग करे तो माता लक्ष्मी की स्थिरता का घोतक होता है। ऐसे में माता लक्ष्मी आपके घर स्थिर हो चुकी हैं। आपके घर दिवाली की रात तो प्रवेश की है, लेकिन आपके घर वे स्थिर होकर विराजमान हो चुकी हैं। ऐसे में आपको भविष्य में कभी भी दुखों का सामना नहीं करना पड़ेगा, पैसों की आर्थिक तंगी नहीं होगी। इसलिए दिवाली की रात जब भी आपको बिल्ली का मल रात के छत में आपको मिल जाए, आपके अपने छत पे, तो समझ जाइए माता रानी का आशीर्वाद आपको मिल चुका है। आपको बताना चाहेंगे दिवाली वाले दिन अगर कहीं घर में दो मुंह वाला सांप दिख जाए तो उसका वध नहीं करना चाहिए। यह इस दिन अपने धन की बढ़ोतरी का सूचक होता है। आपको बताना चाहेंगे कि दिवाली के रात अगर आपको दो मुंह वाला सांप जो है वो दिख जाए तो उसे मारे नहीं, उसका वध ना करें। ये आपको बता रहा है कि आपके धन की बढ़ोतरी भविष्य में इतनी होने वाली है जिसकी आपने कल्पना भी नहीं की होगी। आपको बताना चाहेंगे दिवाली के समय मात्र सांप ही नहीं अपितु सांप की केचली का मिलना भी धन वृद्धि का कारक होता है। आपने सांप के केचुली, केचली को देखा होगा, ठीक है, उनको अगर आप दिवाली के समय देखते हो तो वो भी आपके धन के वृद्धि का संकेत होता है। आपको बताना चाहेंगे दिवाली के समय बिल्ली की नाल का मिलना ये दर्शाता है कि आपको जीवन में धन की कभी कमी नहीं होगी। तो इसलिए दिवाली की रात आप जरूर गौर करें, अगर आपको नाल मिल जाए बिल्ली का तो ये आपके धन की कमी नहीं कभी होने देगा, आपको हमेशा धनवान बनाए रखेगा। आपको बताना चाहेंगे कि दिवाली के दिन किसी भी जगह से अनचाहा धन मिलना ये भी बताता है कि धन की देवी आपके घर द्वार पहुंच चुकी है। ऐसे में अगर आपको कहीं पे भी धन नजर आए तो उसे अपने पास रखें, ये संकेत होता है माता लक्ष्मी आपके घर पर आ चुकी हैं। आपको बताना चाहेंगे कि दिवाली के दिन एक दूसरे को उपहार देने का भी रिवाज है। आप दिवाली पे एक दूसरे को जरूर उपहार, गिफ्ट कुछ न कुछ दें। मित्रों, ये सारे के सारे संकेत आपको आपके घर मां लक्ष्मी विराजमान हो चुकी हैं, इनका संकेत है आपके घर माता लक्ष्मी आ चुकी हैं। आप इन सभी संकेतों में से कोई भी संकेत देखते हो तो जरूर आपके ऊपर माता लक्ष्मी की। हेलो मित्रों।